हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल स्टाड़े विज सुजीत में तो दोस्तो आज हम लोग क्लास 12 के भाईलोजी के कोसंस बैन के जितने भी अबजेक्टिब पूछे जा चुके हैं हमारे बोर्ड एकजाम में 2009 से 2022 तक उन सभी कोसंस को एक ही वीडियो में कभर करने वाले हैं तो इस वीडियो को आप अन तक जोओ देखने का प्रियास किजिएगा दोस्तों क्योंकि इस से बाहर एक भी प्रस्णों तर आपके बोर्ड एकजाम में नहीं पूछा जाएगा यानि कि इस वीडियो को अगर आप सही से त्यारी कर देखते हैं तो इससे बाहर एक भी कोसंस नहीं आएगा तो चलिए हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रस्णों को और यहां पर फोस्त नव प्रस्णाप के सामने आ चुका है कि मनुस्य में मत्रात्मक लक्षण का उधारन होता है बालो का रंग त्वाचा का रंग आख जो बी है वह सही एंसर हो जेगा अब बस सिद्धत से अन तक जोड़ देखने का प्रयास किजिगा इस वीडियो को एक से दो बार अगर अच्छे से देख के त्यारी कर लेते हैं तो इससे बाहर एक भी कोसंस आपके बोर्डिक जामें नहीं छुटेगा दोस्तों एक जीन क बीभी रूपों को क्या कहा जाता है तो एक जीन के बीभी रूपों को युग में भी कलपी कहा जाता है जो अप्सन वर जो यहां पर बी है वह सही एंसर हो जेगा और लास्ट में कमेंट किजिएगा कि यह सेशन आपको कैसे लगा दोस्तों और यहां पर प्रस्ण है कि रि इसे रिलेटरे 2021 से 2020 उसके बाद 2009 तक हम लोग 12-12 से चलेंगे ये 2022 का प्रशनोंतर देख रहे हैं दोस्तो तो रेसम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है तो इसमें जो प्रोटीन के रूप में जो होता है दोस्तो वह फिब्रोईन होता है यानि कि जो आप्सन मर्जो ए है वह सही एंसर हो जेगा और फूर्थना प्रशन है कि लाइसीन युकते रेटीन तथा प्रोटीना की इसकी किसमें हैं काफी महत्त्य प्रशन है दोस्तो तो इसका जो सही एंसर हो जेगा वह माका हो जेगा जो की रेटीन तथा प्रोटीना इसकी किसमती है माका की यानि कि ज मीटो एस्पोर को उत्पादित करता है जो option नमर जो A है वो सही answer हो जेगा तो चलिए दोस्तो नेक्स नव प्रस्ण को देखते हैं और यहाँ पे आप देख रहे हैं 6 नव प्रस्ण को कि नीशेचन आंतरिक होता है तो नीशेचन जो आंतरिक किसमे होता है आपको बताना है तो इसका जो सही answer हो जेगा दोस्तो वो हो जेगा option नमर B सार्क में जो है नीशेचन आंतरिक होता है याद रखेगा जो option नमर जो B है वो सही answer हो जेगा बिभींता का मुख्य सुरोत क्या होता है काफी महत्तपूर सवाल है दोस्तों कि बिभींता का मुख्य सुरोत क्या होता है तो इसका जो सही इंसर हो जेगा वह उत परिवर्तन हो जेगा जो option जो बी में है वह सही इंसर हो जेगा और यहां पे काफी महत प्रशन है दोस्तों कि यह जो पाय जाता है आप संवर जो यहां पर दी है और एंटीलोब सेरवी काप्रा जो यह होता है संकट गरस्त प्रजाती याद रखेगा option और जो B है वो सही answer होजेगा जो संकट ग्रस्त प्रजाती होती है या बिलूप्त जो प्राणी होती है उसको read data book में उसे लिखा जाता है याद रखेगा तो इसका जो right answer होजेगा option number B जो सही answer होजेगा आपको ये session अच्छी लग रही हो तिसे like जोरू गये हैं और यहाँ पे पुछा गया है कि read data book में सुची बध प्रजातियां है सुभेद अपति ग्रस्त और संकट ग्रस्त और डी है इनमे से सभी तो यहाँ पे read data book में जो सुची बध प्रजातियां जो होती है दोस्तो वह होती है इनमे से सभी क्योंकि संकट ग्रस्त भी अपतिग्रस्त भी यानि कि उसका बहुत ही जल्द ख़त में होने वाला है जैसे भारत में क्या होता है कि आज कल चीरिया बहुत ही कौम दिखाई दे रहें जैसे गोराईया हो गया तो हम लोग गोराईया खासकर हमारे घौर में ही दिखाई देती है तो इसलिए गोराईया को तो जरूर्स आप लोग अच्छे से रखिएगा हमारे घर में भी हम गोराय को अच्छे से पालते हैं दोस्तों तो इस प्रकार से चीरिया को भी अच्छे से आप लोग पालंग करिएगा दोस्तों क्योंकि चिरिया अगर हमारे बीच नहीं रहेगी तो वह संकट ग्रस्त प्राणी के रूप में भी आ सकती है और हमारा जो पक्षी है वो गोराया ही है और यहाँ पे बीसो सनक्षार दिवस मनाया जाता है तो दोस कराय टेंसल होजएगा ओप्सण मरर दी और वीसो सनक्षार दिवस मनाया जाता है यहाँ बीहार बोटके जो यहाँ पे ओप्सण जो दिया गया था वो यहाँ पे गलत दे दिये गया था जो उनके दोड़ा ही गलत दिया गया था तो यहाँ पे जो बीसो सरक्षार दिवस जो मनाया जाता है दोस्तो वो अठाई जुलाई को मनाया जाता है याद रखेगा जो यहाँ पे जुद्य कहें ऑप्सन ये बिल्कुल ही गलत है अठाई जुलाई को मनाया जाता है बीसो स्रक्षर दिवस और पांच जुन को क्या मनाया जाता है दोस्तो याद रखेगा पांच जुन को परेवरान दिवस मनाया जाता है का अधियान क्या कहलाता है तो याद रखेगा बलाड में प्रतिजनन प्रतिजन तथा प्रतिरक्षी की प्रसपर किरिया जो इसका जो अधियान होता है वह जानते हैं दोस्तों क्या कहलाता है वह सेरो लॉजी कहलाता है याद रखेगा option वर जो यहाँ पे जो ए है वह राइट इंसर हो जेगा और याद रहिए रखेए यह session बहुत ही महत्यपून होने वाला है इस session को अगर आप 2-3 बार अच्छे से देख लेते हैं दोस्तों तो इससे बहर एक भी questions आपके वोड़ इजा में नहीं आने वाला है और कुष्ट रोग किसके कारण न थे काफी महत्यपून प्रस्ण है दोस्तों कुष्ट रोग किसके कारण होता है तो कुष्ट रोग जो होता है दोस्तों वह माईक्रो बेक्टरियम के दवरा ही होता है याद रखेगा option नहीं होर यह यह पे जो C है वो सही इंसर हो होजेगा और जो टाइफाइड जो बिमारी होता है या सलोमिनेला टाइफी के दवरा होता है जिवारू के द्वारा तो याद रखेगा टाइफाइड सैलोमेवफण जिवारू के द्वारा होता है और कुछ रोग जह होता है वह माइक्रो बेक्टरियम द्वारा होता है. याद रखेगा कौन सा जो रोग है वह भी साडू से होता है यानि कि वाइरस से होता है याद रखेगा तो वाइरस से जो यहाँ पे जो रोग दिखाए गया है वह आप्सन नमबर बी में यहाँ पे दिखाए गया है खसरा और एबी यानि कि आप्सन नमर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट एन्सर होजेगा और आधे जो होता यह वी संरो के द्वारा ही होता है लेकिन सीफजीस नहीं होता है जाद रखेगा इसका राइज cleaned आपस नंबर बी और इहां अ कि नीम लिखित में से कौन सा गर्भासे के अस्तर में परत्यारोपित होता है गर्भासे यानि कि जो महिलाएं होती है उसके जो गर्भासे अस्तर में जो परत्यारोपित होता है क्या होता है यहां बताना है मुरूला गेस्ट्रूला युगमनाज और प्लास्टोसिस्ट तो इसका जो सही इंसर हो जागा द रहता है तो यहां सन रक्षित रहता है और यहां पर प्रस्ट मेरे यहां पर दिखाए देगा लेकिन हम आपके बीच बिल्कुल ही सही से पड़के बता देंगे ताकि आपको याद भी हो जाएगा दोस्तो मनुस्य के विकास की आयू किसके द्वारा मापी जाती है काफी महत्त प्रस्ण है दोस्तो कि मनुस्य के जो विकास की जो आयू होती है वो किस के द्वारा मापी जाती है तो यहाग जो मापी जाती है रेडियो धर्मी दिनांकन और रेडियो धर्मी डेतिंग द्वारा मापा जैता ही याद रखे का Bible अपसरमार जो यहाँ इहाँ पर बिलूपते सरी सरी पे है यानि कि यहाँ पे जो option मर्जो यहाँ पे जो B है वराइट एंसर हो जगा बिलूपते सरी सरी और सीनो जोई की यूग माना जाता है काफी महत्तपूर सवाल है दोस्तों कि सीनो जोई की यूग माना जाता है तो यहाँ जो माना जाता है दोस्तों यह माना जाता है अस्तंधारियों तथा आधूनी वरस्पतियों के काल को सिनो जोई की यूग माना जाता है याद रहिए, अब समर्जों यहाँ पे जो A है वो राइट इंसर हो जेगा, तो चलिए हम लोग नेक्षन प्रस्ट को देखते हैं, और यहाँ पे प्रस्ट आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि RNA से D, जो DNA बनता है, उसे क्या कहते हैं, यानि कि जो RNA होता है, राइबोनीउकलीड एसीड से DNA यानि कि दियक्सीर राइबोसनीउकलीड एसीड, तो DNA जो बनता है, उसे क्या कहते हैं, तो उसे ही हम लोग जानते हैं दोस्तों क्या कहते हैं, इसका right answer भी आप दे दिये होंगे उसे c dna कहते हैं याँ कि आप समर जो यहाँ पर जो d है वो right answer हो जगा c dna और polymerase सिरिंखला और अभिक्रिया के लिए अवाश्यक इंजाइम क्या होता है तो polymerase सिरिंखला अभिक्रिया के लिए जो अवाश्यक जो इंजाइम होता है उसे ही हम लोग क्या करते हैं दोस्तों तो आपका answer भी अब तक आ गया होगा comment box में तो इसका right answer हो जगा take polymerase याँ कि option यहाँ पर d है वो right answer हो जगा और पूसा सुब्रा एक कीसम है काफी महत्य परस्न है दोस्तों कि पूसा सुब्रा एक कीसम होता है तो यह होता है फूल गोभी का याद रहे और समझे यहाँ जो बी है वो right answer हो जगा और देख रहे हैं यहाँ परस्न कि बीना नी सेचन के पोधों का उत्वादन कीस के दोरा किया जाता है तो यहाँ किया जाता है काइक परवर्थन दोरा यनि कि आप लोग हम लोग देख्ते हैं खासकर गाओं में काईक परवधन का कहा हो उत पानज जैसे घुलाब का जो पेंड होता है भिरिक्ष होता है उसको हम लोग डाली से कारATT लेते हैं काईक परवधन के दौरह और और कहीं पे हम लगा देते हैं और खासकर आज करके जो टेक्निलोजी का यूज हो रहा है कि आम के पेंड में ही लीची का पेंड लगाय दिया जाता है तो एक तरह से आम भी फ़र जाता है और लीची भी फ़र जाता है तो उसी प्रकार से ये काईक प्रवधन के कारण ही संभभ हो पाता है बीना निसेचन के तो आप समर्जो यहाँ पे जो C है वो राइट एंसर हो जेगा ट्राइटिकम, एस्टिवम जो की एक हेक्सापलोइड गेहुं है उसमें होता है तो ट्राइटिकम एस्टिवम जो की एक हेकसा प्लॉइड गे हूँ है उसमें क्या होता है तो उसमें जो होता है दोस्तो वह होता है 42 गोंड सुत्र होता है यहनी कि आपसमर जहाँ पर जो D है वो राइट एंसर हो जेगा और सरीर में DNA उत्पादन का उस्थल होता है तो सरीर में DNA उत्पादन कहां होता है तो इसका जो उत्पादन का जो उस्थल होता है यह होता है दोस्तो जानते हैं क्या होता है यह होता है लीमपोसाइट्स लीमपोसाइट्स में DNA का उत्पादन उस्थल होता है यानि कि option मर्जों यहाँ पे जो B है वो right answer हो जएगा हम आपके बीच only answer बताते हुए चलेंगे क्योंकि यह session थोड़ा लंबा हो सकता है और आपको लंबा यह session होगा तो आप इस वीडियो को एक से दो बार करके आप देख सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से और यहाँ पे alpha 1 anti-t kok Difilsio Questo रिपर सीन जो होता है वह व्याट एैस्फिती के इलाज के लिए ही परियुकत होता है याद रहे। कंः मiph gri do complet के लिए & थे zeg वह सही अंसर हो जेगा और निमलीखीत में से कौन सा मीथेन उतसरजन होता है याद रहे दोस्तों कि धान के जो खेत से जो होता है वह मीथेन गैस का उतसरजन होता है याद रहे और यहाँ पे कार्बन मोनो अक्साइड एक प्रमुक प्रदूसा के है तो वह वायू का प्रमुक प्रदूसा कोता है कार्बन मोनो अक्साइड खास कर जो बड़े बड़े जो कमपनिया होती है जो वात्य भठी के रूप में जो उपियुक्त होती है यानिकि जहां से अधिक से अधिक धुमा जो निकलती है उसमें कारवर मोनो अक्साइड की जो संख्या होती है उसकी जो मान होती है वह बहुत ही अधिक होती है और वह वायू में फैल जाती है जिसका ही प्रमुक परदोसक है वायू का यानिकि और यहां पर देख रहे हैं प् परदर्शित करता है जो DDT होता है और पाराय जे और धन परदर्शित करता है निकले A और B दोनों यानिकि जो C answer है वह right answer हो जेगा दोस्तों और यहां पर प्रसन है कि रेडियो प्रदूसक के सबसे प्रतिकूल परभाव का परिमार क्या है तो रेडियो धर्मी प्रदूसक के सबसे प्रतिकूल परभाव का जो परिमार है वह होता है दोस्तो जीन उत्परी वर्तन यानिकि आप्सन मर्जों यहां पर जो डी है वह सही इंसल होजेगा और हेरोईन है तो हे एक परकार का ट्राइ ट्राइसी टाइल मॉर्फीन होता है यानि कि ओसरमर जो यहाँ पे जो behavior right answer होज़ेगा try acceptyle urpose keep the yeast heroine होता है यानि कि जो behavior right answer होज़ेगा डाइ Carson Ribose तथा राइबो सरकरा एक यहीं वर्ग के हैं जिन्हें क्या कहा जाता है तो ड्राइ ऑक्सी राइबोज तथा राइबोज सरकरा एक ही बर्ग के हैं जिसे ही हम लोग आसानी से जो कहते हैं उसे पेंटो सिक्स कहते हैं यानि कि आप्सन मर्जो यहां पर भी है वो राइट एंसर हो जेगा आपको थोरा सा यहां पर धूंदला दिखाई देगा प्रस्ण उतर 33-34 या 35 तो आपके बीच थोरा सा कटनाई होगी पढ़ने में लेकिन हम आपके बीच अच्छे से हम लोग पढ़के बदा देते हैं कि DNA के नुकलो टाइड की विवास्था को कीस के दोरा देखा जा सकता है काफी महत्यपों प्रस्ण दोस्तों कि DNA के नुकलो टाइड की विवास्था कीस के दोरा देखा जा सकता है तो यहां जो देखा जाता है दोस्तो यहां देखा जाता है एक सरे crystal ग्राफी दो रहे निकि option जहाँ पे जो behavior right एंसर हो जाएगा और जब DNA के एक billion एक बिलागन टुक्रे को 82 degree से 90 degree Celsius पर राखा जाता है तो उस समय जो होता है दोस्तो इसका बी कुंडलन हो जाता है निकि option यहाँ पे behavior right answer हो जेगा आप बस सिद्धत से on तक जोड़ देखने का प्रयास कजेगा क्योंकि इससे बाहर एक भी questions जो है बोड इक्जामे नहीं पूछा जाएगा यानिकि इसके अंदर से ही आपके बोड इक्जामे प्रिभियास यार से लग रहते हैं तो क्या कहलाता है तो जब जयांग में स्वीकेसर एक दूसरे से जब जूड़े रहते हैं दोस्तों तो उसमें जो उसे कहा जाता है तो उसे ही हम लोग आसाइन से जो कहते हैं वह युक्टा डपी कहते हैं यानिकि option यहाँ पर जो बी हैवराइट इंसर हो जेगा कवक के दोरा और यहाँ पर AIDS-B-SADU का अन्वानसिक पदार्थ क्या होता है तो AIDS-B-SADU का जो अन्वानसिक पदार्थ जो होता है दोस्तों यह होता है जो 38 नमर जो परस्न है इसका जो सही एंसर हो जगा एक कुंडली RNA होता है यानिकि जो option और जो यहाँ पर जो बी है वह स कि जो दलानी पौधे होते हैं जैसे मुंग मुंग के जो दाल हम लोग हाते हैं उसके जो पौधे होते हैं या जो स्वाबीन के जो पौधे होते हैं या रहर या सनई के जो पौधे होते हैं उसके जो जड़ो में होता है वह राइजोबियम नमक चिमाडू पाजाता है और उसमें नाइट्रोजन की मातरा अधिक होती है तो इसलिए कौन सा नाइट्रोजन इस्तिकरन करता है तो राइजो यह यह जो होता है यह एक परकार का यह जे उर्व आरक के रूप में होता है यादर है का नोटिफिकेशन के लिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा क्योंकि जब भी हम आपके बीच वीडियो डालेंगे वह आपके बीच सबसे पहले आपके बीच पहुंचेगा और यहां पे जो चाइशन प्रस्ण का एंसल जे उर्बरक था और मरू अस्थलिये अनुक समुंदर भी आएगी प्यासे के पास समुंदर भी आएगी ठकर ना बैठ यह मंजिल का मुसाफिर और मंजिल भी मिलेगी और मंजिल की माजा भी आएगी दोस्तों जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा तो आप मेहनत सिद्दत से रहें हैं दोस्तों याद रहें ऑप्संते आप देख रहें कि सेल क्रमक होता है जीवरहीत भी होता है और नगने चतान ये प्र्देश के जो और यहां पर प्रशन आप देख रहे हैं कि nucleic社 औमले कीज इंजाइम द्यएम धर खांडित होता है काफी महथ्यक्र परशन है दोस्तों कि जो nucleic acid होता है वह कीज इंजाइम धरा खांडित होता है तो इसका जो शही हैं सर ho तो जब मनुष्य की हाथ जो होता है और चमगादर के पंक और वेल के फिलिपर जो अभिवियक्त होता है करते हैं यह एक परकार के जो करते हैं यह होता है समझात अंग याद रहे ऑप समर्जों यहां पर जो बी है जो डी है वो राइट एंसर हो जेगा और PCR के तक्नीक के द प्राइमर्स के बंधने की जो किरिया क्या कहलाती है तो इसे ही हम लोग जो 45 ना प्राइट एंसर जो हो जाएगा इसे ही हम लोग अगराई थेगा तपा नुषीतन काते हैं यद्गत निम्नांकित में से कौन RDT का साधन नहीं है तो निम्नांकित में पूचाए तो RDT का साधन यहाँ पे नहीं है वो बताना है तो इसका जो सही एंसर हो जएगा वह प्रतिबंधन एंजाइम हो जएगा इसका राइट एंसर और यहां पर देखेंगे प्रस्ट नबर 47 प्रस्ट को कि टेक पॉलिमरेज एंजाइम प्राप्त होती है तो टेक पॉलिमरेज एंजाइम जो प्राप्त होती है दोस्तो यह होती है थर्मस अक्वार्टिकस से यानि कि जो आप सर्मर जो यहां पर जो ए है और राइट एंसर होजेगा बाइलोजी में आप ध्यान रहे रखेगा दोस्तों आप इंग्लीज पर जरूर ध्यान दिजिएगा क्योंकि बाइलोजी में लगवग 80% जो कोशन्स का एंसर जो होता है वह इंग्लीज में ही ही इसका उचारन होता है तो थर्मस अक्वार्टिकस यह इंग्लीज ही सब्ध है यानि कि अप्सन और यहां पर जो ए है वो राइट एंसर होजेगा और बीस्वा स्वास्त दिवस को मना जाता है काफी महत्त्यपोर प्रस्ण है कि बीस्वा स्वास्त और एम्नियो सेंटेसीस द्वारा बीस्वास्त लेशन होता है तो एम्नियो सेंटेसीस द्वारा जो बीस्वास्त लेशन के रूपे जो होता है दोस्तो यह होता है इम्नियोटिक द्रोगा यानि कि इसी का नाम से है यानि कि ऑप्सन जो सी है वो राइट एंसर होजेगा को देखते हैं कि टेफिटल कोसी का दार साती है काफी मत्तपुंड परसन हैं。 That is my तोसीस है तथा बहुग्नोरता को दार साती है । यहां पर देंगे और यहां पराइब कि गूलु बिजारु मात्री कोसी क statistics से चाहग बनता है तो गुरी बगराणु मातरी कोसिका होता है तो मना मानौ सुक्राणु की एकरो सोम का जो निर्मार होता है दोस्तो यह इसका जो राइटर होजेगा और जी का पर प्रस्ण को पूसी पौधों में नर्यूगमक का निर्मार किसके द्वारा होता है तो पूशी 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 पूधों में नर्यूगमक का निर्मार किसके द्वर्ण दोरह होता है तो इसका राइट एंसर हो जैगा वन जननको से द्वारा याद रहे और समय सी है व्याकर आइज स्वारा यहां पर इमेसकूलेशन जो सब्द है यह बाइलोजी के जो का जो सब्द है वह इंग्लिस में ही इसका उचारन हिंदी में किया गया है इमेसकूलेशन यह जो समंध रखता है दोस्तों यह रखता है संकराण से यानि कि जो सी है वो राइट एंसर होजेगा मिमिक्री की उपयोगिता है तो मिमिक्री की जो उपयोगिता जो होती है दोस्तो यह जानते किस में होती है यह होती है संचरन के लिए यानि कि अपसर में जो ए है वराइट एंसर होजेगा कवक मूल एक सह जीवी संग है तो कवक मूल एक सह जीवी जो संग होता है दोस्तो यह होता है कवक तथा पोधो की जड़ों के बीच जो option और जो B में है वराइट एंसर होजेगा और यहाँ पर 69 प्रस्ण को देख रहे हैं आप स्क्रीन पर की प्रास्परिक आस्रे होता है तो प्रास्परिक जो आस्रे जो होता है दोस्तो यह होता है यह होता है यह कुलाई तथा मनुश्य के बीच जो option और जो A में है वराइट एंसर होजेगा चलिए निक्ष्ण प्रस्ण को देखते हैं और यहाँ पर प्रस्ण है कि अमलिय वार्षा का पीएच मान पीएच नीचे होता है अमलिय वार्षा का पीएच मान यहाँ पर बताना है तो अमलिय वार्षा का जो पीएच मान होता है दोस्तो वह 5.6 हो जाएगा option वर जो थोड़ा समझाना चाहते हैं पीएच मान को पीएच मान तो पीएच मान जो होता है दोस्तों वह एक से लिके चोदा तक होता है और बीच में साथ और यहां पर साथ से जो कौम होता है वह अमल के रूप में होता है और साथ से जो अधिक होता है वह अधुदासीन बिलियन का प रखेगा तो चार का साथ से अधिक हो जएगा और अधिक हो जएगा और पी इतीर हम नहीं होटा है तो प्रीद 대해 पन को में होता है तो फोटोक्य मिग्र होटा ए-स-.. जो बी है वो राइट एंसर हो जगा केपे सीटेशन एक प्रकृतिक किरिया है जो होती है केपी सीटेशन जो एक प्रकृतिक किरिया जो होती है यह जान दें दोस्तों क्या होती है इसका जो राइट एंसर हो जगा वो मादा जनन मार्क में होता है आपसन जो यहाँ पे जो बी क्तिकाई क्या होता है तो यह निस्यचान को रोकता है जहिल से बात यह खास कर इस्तिरिया ही यूज करती है याद रहे उपसिसल में कि निम्नांकित में किसके द्वरां फ्âteा साइए यहाँ पर फ्यलना बता ना थे टो यहां जो होता है पे पी लोमा भिशान दोरा यानिकी आप समस्य डी है वर आइट इंसर हो ज़ेगा林 पुर्णर योगा इस तक्नीक उप्योग करता है तो एस तो my banaक्त देख पाते हैं दोस्तों तो एक से दो बार में आप अच्छे से देख लिजेगा इस वीडियो को दो तीन बार अच्छे से फूल फूल वीडियो देख लेंगे तो आपके बीच जो कोसंस आएगा बोडिक जमें वह एक फी कोसंस नहीं छुटेगा यानिकि इससे बाहर नहीं आने वाला है अनुवन सिक्ता अभियांत्री की जिमाड़ों को किसके उत्पादन के लिए स्वन्योजित किया जाता है तो इसका जो राइट एंसर होजेगा शिक्टी से बना प्रस्ण का वह इंसुलीन यानिकि ऑप्सन मर्जो यहां पे जो भी हो राइट एंसर होजेगा इंसुलीन के कमीश से कौन सा होता है दोस्तो कोमेंट बख में राइट एंसर बताने कोसिस करेंबै हम अक्oten cancer और सजलीन की जो कमी से होता है वह घेंगा रोग ही होता है याद रखेगा याद रहे अप्सनों जो बी है वह राइट एंसर हो जेगा और यहां पर प्रस्थन है कि कौन सा सनवाहक DNA के छोटेखंड का कलोनिंग कर सकता है कर सकता है यहान पर पुछा है कि DNA के छोटेखंड को कलोनिंग कर सकता है तो इसका जो राइट एंसर हो जेगा 68pla e-₩ k सिर दी हो देवा यांगर में से कॉन सा प्रतिबंधन इंजाइम सीरह उत्पादित करता है यहां पे उत्पादित कौन करता है तो इसका यह उल पर त Almost यहां पर जो दिफन हो जेगा ही लींदी हब पूछा है दोस्तों तो इसका जो राइट एंसर होज़ेगा वनस्पतिक उद्ध्यान होज़ेगा और यहां पर प्रस्ण आप देख रहे होंगे कि ब्रूंड कोस की सेंट्रल कोसी का होती है दोस्तों वह दूइत्यक केंद्रक होती है सेकंडरी नुकलियस ऑप्सन मर्ज यहा बीज चोल का खाया जाता है काफी मात्तपों प्रस्ण है दोस्तों कि बीज चोल जो खाया जाता है वो खाया जाता है सरीफा का याननि कि ऑप्षा मपुर्जे यहाँ पर इह हो राइट एंसर हो जागा फ्रुवा का भीच चोल कहने का और थे तो यानिकी जो माने जी के यह हम शरीफा है इसको सरीफा माने जी माने जी यह सरीफा है तो उपरी वाली जो च्छिलका होती है उसे तो हम लोग खालते हैं और बिया को फेंग देते हैं जैसे माले जी ये लीची है तो लीची के जो उपरी भाग होता है छिलका उसे हम लोग फेंग देते हैं और बीच वाला जो भाग होता है उसे खालते हैं और जो नीचे जो उसकी बिया होती है उसके जो बीज होता है उसे हम लोग फें तो इसका राइट एंसर हो जिगा सरीफा और यहां पर उभाइलिंग की प्राणी है यह हम लोग लगभग सिक्स्त क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि उभाइलिंग की प्राणी के रूप में जो क्या होते है वह केंचुआ ही होता है और केंचुआ को किसानों का मीत्र कहा जात है याद रही यह प्रस्ण में थोरा सा दिकत होती है दोस्तों को तो आपको बीच यह प्रस्ण जब हम पढ़ा देंगे तो आपके बीच कोई भी डाउट नहीं रहेगी और द्विगूनित सराश्णा होती है द्विगूनित यानिकी दो और यूगमनाज दो होता है जो कई कोउसंस में आपके बीच आने वाले जो कोउसंस है आपके बीच यह अहे पर लिखा हुआ है यह पर यह आपके बीच आएगा लेकिन आपको घबडाना नहीं है अच्छे से आपका इंसर सही के सही इंसर होगा इसका right answer हो जगा option मर्जो यहापे जो c है वह right answer हो जे यह और मानो रूधिर बर्ग O में है यानि कि मानो रूधिर O बर्ग में क्या होता है तो मानो रूधिर O बर्ग में जो होता है दोस्तो वह होजेगा आप्सन मर जहां पे जो ए है वह एंटिजेन अनुपस्तित होता है यानि कि एंटिजेन जो होता है दोस्तो वह अनुपस्तित र परकर का सेवाल होता है याद रहें आपस Bradley यहां पर जो बै एलाइट एंसब हो जएगा और क्राइजीन बाल क्रीमी से कीस फासल को बचाते कमी प्रश्चणी कराइजीन बाल करीमी से थिस फासल को बचाता है तो वह आपस के यके और जो यहान अमलिय बार्षा का कारक मेन क्या होता है तो मेन जो होता है वह A02 और A02 के मीश्रन से ही होता है अमलिय बार्षा यह जो खास कर होती है जो बरे-बरे जो कमपणियां होती है वहां से अनेकों परकार के भीहिन परकार के जो गैसे निकलती है जैसे खास कर बरे-बरे कमपणियां अब जो ताज महल की जो जो रंग है वह खासकर पिलापन पर रहा है वह अमलिय बार्शा के कारण ही होता है तो वहां से ताज महल के जो करीब में जो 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 कंपानिया थी उसे हटाया जा रहा है किम्कि ताज महल के सुंदार्था के लिए ही जाना जाता है तो अपसमर्ज़ यहां पे जो b है वर राइट एंसर होजेगा life and सूचक होता है life and जो सूचक होता है वह aso2 पर दूसर न का ही सूचक होता है उपसमर्ज़ बी है वर राइट एंसर हो यह प्रस्ण आप देख रहे हैं कि मानो सधारतिया ध्वानी तीवर्ता सहन कर सकता है काफी प्रस्ट दूस्तों कि मानो जो सभरतिया जो दुट जो सहन कर सकता है वह इसका राइट एंसर हो रहे सकता है वह वो हो जो जेगा दिखाई देगा लेकिन हम आपके बीच सही से सही पड़ते हुए बताते हुए चलेंगे तो जल प्रागण होता है यह हो जएगा है अपसर में यहां पर जो डी है और आई टेंसर हो जगा और यहां पर ट्राइसोमी 2N प्लस 1 के कारण बचे मंद बुधी के हो जाते हैं उसे क्या कते हैं ट्राइसोमी 2N प्लस 1 के कारण जो बचे होते हैं मंद बुधी के निकि मने जिस समझाया जैको और समझे कुछ नहीं तो उसे मंद बुधी के बचे कते हैं निकि बाद में एक पोटी शेबें पोटी सेबेंस सीन्ड्रो में जो शुकुनार्यों के संख्या हो जाती है याद रहेगा तो इसका अपसान नमर भी और डी ओने फिंगर प्रिंटिंग नीमनी में से जो होता है दोस्तों वह होता है डी ओनेटाइप और दी नफ फ्रोफाइलिग यानि कि जो C है, A और B दोनों, इसका राइट एंसर है, C इधर राइट एंसर फोर दिसकोसन दोस्तों, और सेसन अची लग रही हो, तो इसल लाइक जो रूप किजेगा दोस्तों, और चानल पढ़ने जूड़े हों, तो जो उड़ सब्सक्राइब कर लिजेगा, निमली कितम और ग्वानीन इसका राइट एंसर होज़ेगा, और एट्स बीमारी में HIV कीस को सिकार को नस्ट करती है, एट्स बीमारी में, तो यह होते है, T4 लिम्फोसाइट, यानि कि ऑपसर में यहां पे, जो C है, वाराइट एंसर होएका, T4 लिम्फोसाइट को यह नस्ट कर देती है और गी राष्ट्य उधियान लिक्षाथ है, काफी मत पूम प्रशने दोस्तों कि गी राष्ट्य उधियान जो बिक्षाथ है, या मुख्यता बिक्षाथ है, सिह के लिए, यानि कि ऑपसर में जो B है वराइट एंसर होज़ेगा, और यहां पे प्रशने के निूकलिक अमल म यानिकि न्यूक्लिक एसीड में जो नाइट्रोजीनस बेस के रूप में के रूप में जो होता है उसमें कौन सा बंद होता है तो पेप्टाइड बंद ही होता है याद रहे आप सर्मर्ज यहां पर जो ए है और आइट एंसल हो जेगा और यहां पर केंसर किसके द्वारा होता है तो किंसर कीच के द्वारा होता है तो ओंपोस के द्वारा ऊता है या रहे में चेया है पर जो भी है और आई टेंसल होजगा है लेड़ा हैं और के इंसर का अध्यान ही ऑंकोफो झात का लाथा है याद रहライ twenties जिन्स के द्वारा ही cancer होता है यानिके option यहाँ पर जो behavior right answer होज़े कलियार सोना किस की किसम है तो कलियार जो सोना होता है या मुख्यता जानते हैं दोस्तों किस की किसम होती है तो गेम हुँ की प्रोनत किसम होती है कलियार सोना यानिके option यहाँ पर जो behavior right answer होज़ेगा और यहां पर प्रस्टन है कि किसमें क्रित्रिम बीज का निर्मार किया जाता है तो इसका जो सही इंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा काईक भूण के दोर और इनके और जो एह वराइट एंसर हो जाएगा बीडी एन एक पुर्ण गुमा में नाइट्रोजिनस बेस के कितने पियर्स होते हैं तो इसमें जो पियर्सों की जो संक्या होती है वह दोस होती है याद रहे और जो बीजाएगा और यहां पर प्रस्टन आप देख रहे होंगे की निमनी में से कौन भी साड़ो जनीत रोगे तो फुलू भी यह वायरस के करण ही होता है और यहां पर पोलियो भी वायरस और एर्ट्स भी वायरस हम लोग जानते हैं और यहां पर हम बताना चाहते हैं यह को संस पूछे जाता है दो नमर में इम्यून डिफिंसियंशी सेंड्रोम तो एर्ट्स का फुल पर हम एकवायर्ड इम्यून डिफिंसियंसी सींड्रोम ही होता है तो इसका राइट अंसर हो जगा जो बिशाणु जनीत रोग है यह डी इस दर राइट एंसर फोर दिसको नहीं कि और और जो है वह सही अंसर हो हो जबाद इनवें से सभी और डोडो है तो हम लोग जानते ही हैं कि डोडो जो होता है वा भिलूप्त प्राणी है यानि कि आप सन नमर जो यहां पे जो एहे वह राइट एंसर हो जगा जीवार्णु में पाया जाता है काफी मत पूप परस्न दोस्तों कि जीवार्णु मे क्या होता है तो जब द्वी शंकर के लिए जब पूछा जाएगा तो उससे में नौ अनुपाथ तीन अनुपाथ वन होता है नौ अनुपाथ तीन अनुपाथ जब ऐसका जो सी है वह एक जंकर के लिए यहां पर जाता है तो इसमें अलेंगिक प्रजन कर आज जाता है यानिकर दूद से दही बनाने में किस जीवारू का उप्योंग किया जाता है तो हम लोग और थी कलास से इंपर आ रहे हैं कि यहां प्रसन हैं कि नीमरी में दिखाए देगा दोस्तों तो इसके लिए हम लोग चाहते हैं तो हम आपके बीश सही के सही बताते हुए चलेंगे सभी कोसंस प्रिभियस ओर कोसंस यहीं हैं दोस्तों तो द्विगुनित सरशना जो होती है यह यह उगमणाज भोजेगा और ऑपसमर जो सरोजेगा- इनमें से कौन सा पाउधा जलोध भीद है काफी मत्यप परश् Sol diferentes की जलोध भीद इनमें से कौन सा पाउधा है तो भो जह पूझे ऑसन्हें व्युद में और अछंद और डात रहे एक क्या क्या करिसे और जो सरीर से जो बाहर नीशेचन होती है उसे क्या कहते हैं तो उसे ही हम लोग इन भीट्रो कहते हैं यानिकि इन भीट्रो और इन भीबो यानिकि इसे इन भीट्रो कहते हैं और सरीर के जो अंदर होती है उसे इन भीबो कहते हैं यानिकि इसका राइट एंस रोजगा आपसन न को संस में तो 50 जून को विश्व प्रवरंदिवस मना जाता है यानि कि of समय यहाँ पर जो इह वह राइट इंसर होज़ेगा सौर्टोली को सिखाएं होती है यहां पर इस परकार से सौर्टोली कि लिखा गया है बता दे रहे हैं हैं सर्टोली को सिखाएं पाए जाती है तो सर्टोली जो को सिखाएं जो पाए जाती है दोस्तो यह पाए जाती है ब्रिशन में यानि कि मनुस यानि कि जो पूरूस होती है उनके ब्रिशन में सर्टोली को सिखाएं पाए जाती है याद रहे आपसन और जो यह है वराइट एंसल करता है तो यह जो परदर्शित करता है यह एक परकार से यह करता है जीन का रेगुलेशन यह परदर्शित करता है निमनली खित में से कौन सा जन्तु उभाइलिंग है तुम लोग जान चुके हैं केचुए को किसान का मीत्र काते हैं और यह उभाइलिंग शॉडि शॉरी शॉरी यहां पर नहीं है यह उभलैंग पुछे गा तो केचुए हो जै लेकिन यहां पर नहीं पुछा एटा नाहीं और यहां पर बात कर रहे हैं कि निमनी में से कौन सा नाइट्रोजिनेस बीस DNA में नहीं होता है तो DNA में नहीं होता है इसका जो सही इंसर हो जाएगा दोस्तो वह हो जाएगा यहां पर DNA लिख देते हैं और यहां पर RNA लिख देते हैं और यहां बता दे कि DNA में जो पाएजाता है वह साइटोसीन यानि इसको सी से सुचित करते हैं कि साइटोसीन पाएजाता है और थाइमीन भी पाएजाता है और इसमें गुवानीन भी पाएजाता है और इसमें चाहब नहीं नहीं पहल जाता है याद रहे तो इसका राइट अंक्राण की विस्ची बिलुप्त हो रहे पुशपासन खाय जाता है तो पुशपासन जो खाय जाता है शरीप्या का तो हम लोग जानते ही है यह बीज चोल इसमें पाइज जाता है और जो पुषपासंद जो खाय जाता है दुस्तों इसका जो राइनसर हो जाईगा यह हो जाएगा सेव का अश्चेव को असर्थ Falls भी आप सर्म अब्सक्राइब यह रायट अंसर हो जहाएगा डी ने इन में से किसका क्या प्रश्ण की अंसर प्रश्ण ने कि इन से किसका ऑनिवांसिक प्तार्त है तो इसका रच एंसर बेक्ट्रियोफेज एंगे इस रहाइट इस फोर 20 स्कॉसन दुस्तों और जनसंग्या अधिक होने से क्या होता है तो आय में भी कमी होती है जमीन में भी कमी होती है यह कि दी जो है वह राइट एंसर हो जेगा एक्रोसोम इन में से किसका संभाग है तो एक्रोसोम जो होता है दोस्तों थोड़ा से यहां पर धुदला दिखाई देगा लेकिन हम आपके बीचे सही पढ़ रहे हैं कि एक्रोसोम इन में से किसका संभाग है आप बस सीदत से और तक जोड़ बढ़ने का पढ़ियास किजिए यहां से कोसन कोशन आने वाले हैं इन माना सुक्रार सिर्ष का भाग होता है इसका कोंफ़ सनी रोग है तो तो इसका जो राइट अंसर होजेगा कुस्थ भी हो जहां चलिकर हम लोग नेक्स प्रत्रस्णों देखते हैं और यहां पर देख रहे कुछ रोगों की सिग्रेयों सही पहचान है तो हम किसका प्रयोग कर सकते हैं तो इसका जो सही एंसर हो जाएगा याद रहे याद रहे और यहां पर परिपक्व शुक्रारू का सिस पर एक टोपी नुमा सनरश्ना होती है तो उससे क्या कहते हैं जो टोपी नुमा सनरश्ना पाई जाती है उसे हम लोग एक रोश्व म कहते हैं और यहां पर जो यहां पर जो एह वह राइट एंसर हो ज़ेगा चले जले-जले करवा देते हैं और इस तरी दल चक्र यानिके पूस्पो में बना होता है इस तरी दल चक्र जो बना होता है वह जो बना होता है दोस्तों वह बना होता है उप्रुक्त सब ही यानिकि इस्टिग पे ताइचूंग इनिमे से किसकी किसम हैं काफी महत्तपों प्रस्ण दोस्तों कि ताइचूंग इनिमे से किसकी किसम है थोड़ा सा धुद्रा जो दिखाई जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है उसके लिए हम माफी चाहते हैं दोस्तों कि जो उस समय क्या यह अंधेरा मे खीचा गया है इसलिए थोड़ा सा धूदला दिखाई देगा इसके लिए मापी चाहते हैं तो हम कभी सही पढ़ रहे हैं इससे आपको बुझा जाएगा एटू जेड तो ताइचूंग इनिमे से किस की किसम है तो यह जो होता है दोस्तों यह ताइचूंग जो होता है यह धान की होती है यानि कि आप सर्मर जो यहां पे जो ए है वह राइट एंसल हो जेगा और सिकल कोस का एनिमिया किस के किस परकार का रोग है तो सिकल कोस का एनिमिया यह यह जो है दोस्तों तो इसका जो राइट एंसल हो जेगा लिंग संबंधित रोग होता है इसका राइट एंसल हो जेगा आपसन नमबर एक क्राई आई एबी किसे किसे नियंतित करता है तो क्राई आई एबी जो नियंतित करता है अम लोग पहले ही कोसंस को देख चुके थे इस परकार से तो य और जल धारन चमता इन ये में से किसका गूंड है तो इसका जो राइट एंसर क्या होना चाहिए दोस्तों आपका एंसर भी आगया होगा कि जल धारन चमता इनिमें से किसका गुण है तो इसका राइट एंसर होज़ेगा मृधा का याद रहे यहां पे 24 प्रस्ट यानिकि 124 प्रस्ट भी आपके सामने है कि ट्रांसजेनिक मूसो यानि कि चूफो का प्रयोग किसके लिए कर सकते हैं तो ट्रांसजेनिक मूसो का प्रयोग जो है या जो होता है दोस्तो इसमें हम लोग जानते हैं क्या करते हैं या जो प्रयोग में लाए जाता है विया वैक्सीन की सुरक्षात्मक जांच है तो यान के उत्पति में विकास से जो रायट यंसर होजेगा और यहाँ परस्ण द्राइव पीथिकास इन से किस से किसके अधिक समान थे तो इसका जो राइट यंसर होजेगा एप के लंगूर के यहाँ जो यहाँ पर यहाँ आप rü virgen-ледists속点 निरमान कहा होता है dyedी लिंपो सेडत का या इसका निरमान होता है option जो मोई है जो राइट एंसर हो जगा और और चौपड़ेश करने हेतो कि इस पंधमे किया जाता है तो और एन जो आई होता है इसमें जो कीश पंधम के नियंत्रित अंत्रित में किया जाता है तो इसका जो राइट एंसर हो जबा ओसा के निकोटीन याद रहे तो ऑप्सवाल्ण चलिए हम लग नेक्सट और प्रस्वन को देखते हैं और यहां प्रस्वन में निंगे अस्थानी किसमें संबंदि थे तो पादुपो में जो पूछे का तो ब्राइवफाइट्स हो जो जभा पूछेगा आप समय को समान युग्मक चली कीस परकार के होते हैं हम हम पहले ही जिकर चुके थे की युग्मक होता है वह दो होता कहेंगे तो दुई गुणक तो दुई गुणक यानिकी चार हो जएगा तो यहां पे प्रस्णे की एफटू संतति की बाहे लक्षणी अनुपात अब पुर्ण प्रभाविता इस्थिती में क्या होता है एफटू पूछा है तो जब एफटू जब पूछेगा दोस्तों वह एक अनुपात दो अनुपात एक होजएगा और फ्लेश यहां पर जो इन्युचर हो जएगा और यहां पर जो एक संकर करोश के लिए और तीन औंपात एक हो जाएगा और द॰ी संकर के लिए हो जाएगा तो जब में तीनों में से एक सवाल जो है यह परती एक साल पूछा जाता है लेक ओपरान किसका परतिनीधी है लेक ओपरान तो लेक ओपरान किसका परतिनीधी है तो लेक ओपरान जो होता है दोस्तो यह हो जाएगा इसका राइट एंसर यह हो जाएगा दमनकारी जीन की किरिया भी दी य इसका जो सही एंसर होना चाहिए या आप भी दे दियोंगे कि टी बराबर यू नेकि थाइमीन और यूरेसील कभी भी यह समा नहीं हो सकते हैं क्यूंकि थाइमीन जो होता है या डी एने में पाय जाता है और यूरेसील जो होता है वह आरेने में पाय जाता है याद रहे तो का राइट एन्सर हो जैगा 2 अंप्oshan no.d'ja euri कषाख को फूर्बर असायनिक विकास हुआ था इसकी अधरना किसकर दवडिया टी गए थी काफी महत्रपों問題 थो फ्रॉप्र अथा गए या जेवी विकास से पुर्वर असानिक विकास हुआ था इसकी अधरना कि इसके दोरा दी गए थी तो इसका जो राइट एंसर होना चाहिए यह यह आई ओपरेन और जेबी एस हेड़ेन द्वारा यानिका अप्सन और जो ए है वो राइट एंसर हो जागा बेलेशनेरिया के पुस्ब होते हैं तो इसने एडिया के जो पुस्ब होते हैं दोस्तो वह जौल परागीत होते हैं जौल परागीत तो अप्सन और जो यहां पे जो सी है वो राइट एंसर हो जेगा जौल परागीत चलिए हम दोग नेक्शन प्रस्ण को देखते हैं और यहां प्रस्ण आप देख रहे हैं कि निवनी में से कीस का पुसपासन खाया जाता है तो पुसपासन हम पहले ही कोसंस में देख शुके थे तो सेव का इसका राइट एंसर होजगा चलिए हम लोग नेक्शन परसने को देखते हैं सिसन अगर अच्छी लग रही हो तीसे लाइक जो किजेगा दोस् अधार बात करें हैं की हालिके ह indoors का प्रवा यहां पे उर्ड़ा का प्रवा पुछा तो याद रहे या एक डी मेंस परवा इस प्रकार से होता है एक डी 허락 और यहां बहुतем है तो तो जिवी खाद यहां पर जो नहीं है वो बैली सिलस बैसिलस से थ्रू एंजियंसिस हो जाएगा और यहां पर बी है और राइट एंसर हो जाएगा चलिए हम लग जली-जली में कर लेते हैं सभी को संस को क्योंकि यह सही को संस अगर आप दो से तीन बार इस वीडियो को नात करते हैं लिगो 95 पर संट एक जो को संस है वह इसी में से ही पूछे जाएंगे यह प्रीव्यस और को से ही पूछे जाएंगे चाय रोक का संक्रमार मुख्यता कीस के द्वरा होता है तो च्तिन जो होता है दूस्तों लख निया होता है हावा के दो आप सैंसर और यहां जे और रियक्टर अनुकुलतं प्रस्थिती तो यह उत्पाद निर्मार करता ऑप्सनमर और बीजचोल फ्रस्थितिकी के स्थित्रा को सब्सक्राइब बplat जायफल पहले बदोश्रा का घराड़ी जो होता है तो यहां पे देख रहें है कि सहौध निर्मार कौन करती है काफी मत्तपूर्प प्रस्ण हैं दोस्तों कि सहथ नीर्मार कौन करती है तो करता मधुमाखी इसका राइट एंसर हो जगा ऑप्सन अमबर C और यहां पर देख रहे हैं कि कि निम्नांकित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है तो मुर्गियों में रानी खित नमक वीम प्रियोग से बनाया जाता है तो इतली और दोसा का अन्टा की सुक्ष्मिजीव के प्रयोग के द्वारा बनाया जाता है तो इसका राइट एंसर जो होना चाहिए दोस्तों यह होजाएगा इस्ट यानिके चली निक्षनफ को देखते हैं और हम लोग कि मेशनी में जो पड़ते हैं कि समुंधरी घास के ले मिनेरिया नावर घास से ही समahah जो होता है वह रवियोडीन का नीर मार किया जाता है तो याद है समुंधरी घासsein uft Сам rated दोसे आप आप सा ताबित किया गया था और रितूस्राव चक्र किस में होता है तो रितूस्राव जो चक्र होता है वह मनुष्य में भी होता है चिंपेंजी में भी होता है और बंदर में भी होता है निके जो डी है वह सही एंसर हो जेगा आप समय जो डी है वह राइट एंसर हो जेगा चलिए अप्रशन को देखते हैं क्थ और यहां प्रश्न के दिभी माणस के पाउ lige का पाउ जाता है काफी दोस्ता कि आ यह काफी महत्यप्रश्ण ने कि बीजॉल परिक्षण किसकी पुष्टी के लिए किया जाता है हम लोग जानते हैं कि एर्स में एलिसा टेस्ट होता है टाइफ हैड में यह वीजॉल परिक्षण हो जेगा अपसे यहां पे जो बी है और आई टेंसर हो जेगा जो जीमार होता ह सालिमोनेला टाइफी नामक जीमार होता है टाइफाइड में और केंसर का अध्यां होता है ओंकोलोजी जो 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 अंकोजिन से के द्वरह होता है और हिईट इंसर होंगे यह ती हिल पर कोशा इसका राइट एंसर हो शिका ऐसे पदार्थ जिनके प्रती रक्षा अनुकिरिया होती है उन्हें क्या कहते हैं तो उसे ही हम लोग जो कहते हैं तो आप असाइस इसका एंसर भी दिये दिये होंगे इसका राइट एंसर जो होता है वह हो जाएगा और यहाँ प्रस्ण आप देख रहे हैं कि अलर्जी करण जो निकलने वाले जो रासायन होते हैं वह इसका राइट एंसर हो जेगा हिस्टॉमीन यानि कि आप्सन वर जो यहाँ पर जो ए है वो राइट एंसर हो जेगा और यहाँ पर नीवर में से कौन सा नौर युगमा के सन्योजन कर भृूंड पोस्ट बनाता है तो नौर प्रशना देख रहे हैं स्क्रीन प्रण के एक जीन जोड़ा दूसरे जीन जोड़ा के प्रभाव को दबा देता है इस घाटना को क्या कहते हैं तो इस घाटना को जो कहते हैं दोस्तों वह इसे हम लोग प्रभाविता कहते हैं ट्रांसफर आर एन ए में पाये जाने वाले त कोड़ान कहते हैं और यहां पर किसी प्रकार का आपको डाउट हो ज़रूर आप कमेंट बक्स में इसका डाउट जरूर लिखे जाए किसी प्रकार की डाउट हो तो और यहां पर बुच्रेरिया फ्रेंक ओफ्टी जो आदमी फाइलेरिया रोग पैदा करता है का सम्मूह क्या होता है तो इसका जो राइट एंसर होना चाहिए दोस्तों आप भी ऑप्सन में दे दिये होंगे इसका राइट एंसर क्या होगा तो इसका जो राइट एंसर जो होन केने से सरीर का कुण सा इंग सबसे ज़्यादा प्रभाविद होता है अगर अधिक अलकोहल होदें नियानि की दारूर पिएंगे या किसी प्रकार से आपकोहल लेंगे तो सरीर में जू कि ज्यादा लौत बिब्यों यंक्रीफ हो जेंगा pipeline मेंडल के निएम का एक अपवाद है तो मेंडल के निएम का जो एक अपवाद होता है वह सुलंगनता होता है ऑप्शन मर्जों यहांपे जो सी है वह राइट इंसर हो जेगा और यहां पर प्रस्न है कि कि निवन में से कौन योंस संचारित रोग है तो हम यहाँ पर थोड़ा सा पता ना चाते हैं योंस संचारित रोग में एडशी भी हो जैगा इडश ऐड़िस और गुनोलिया ठीक सीफलिस और गुनोलिया तीनों से एक pan dope एक कोशन से पूछा ही जाता है यहां संजाई त्रुख से तो ऑप्शन वजिए यहां पर यहां पर यहां पर पूछा गया है कि वीमारी नहीं होती है भी सारू के दोरह इसका जो राइट एंसर हो जएगा वह डिप्थीरिया इसका राइट पालन में समलित नहीं है पासु फालन में कौन सा है जो समलित नहीं है यहां पूछा है जो जो खेती होता है यह पासु पालन में समलित नहीं है और यहां प्रस्ण आप देख रहे हैं कि निमनी में किसका समद्ध माइक्रो बाइलोजी से नहीं है माइक्रो बालोजी से यहाँ पे पूछा यहां किसका संभन नहीं है तो इसका जो 문제 होगा दोस्तों इसका राइट यह जो यह धाल होगा शुफ स्टेपेन हेल्स रखेंगा इसका राइट अन्सर चलिए किन देख लेते हैं और यहां प्रस्ता अफ देख रहें तो आप्सन बर जो यहां पर जो बी है वो राइट एंसर होजेगा और यहां प्रस्ण है कि प्रिथकरन के सिधान्त को और क्या कहते हैं तो प्रिथकरन के सिधान्त को और जो कहते हैं दूस्तों इसका राइट एंसर जो होजेगा वह इसका राइट एंसर होजेगा ऑप्सन ब परजातियों के निर्मा के जो महत्तफूर्ट जो करक है वह उसका उत्पड़ी वर्तन इसका राइत इंसर हो जेगा चले नेक्स प्रस्ण को देखते हैं और यहां पर देखेंगे एक से कतना प्रस्ण को कि एकीडिना है तो एकीडिना जो होता है यह एक प्रक्रक्रका योजक कड़ी होता है और यहां प्रस्ण है कि डोडो है तो डोडो जो होता है यह एक बिलूप्त प्राणी होता है तो जो डोडो होता है वह एक बिलूप्त प्राणी है निर्मे से कौन सा द्विगूरित सरचना है तो द्विगूरित सरचना हम जानते हैं कि युम्रज होता है और और यहां प्रस्ण है कि कौन सा पधा जलोद भीद है तो जलोद भीद यहां पर बताना है कौन सा पधा है तो इसका जो सभी एंसर हो जाएगा और सटोली को सिकाएं पाए जाती है लेकिन आपको नहीं करना है तो आपका ईंसर आएगा वह आपका नसर भी आ ङया हो कि option number B होना चाहिए बिल्कुल नहीं सही अंसर हो जाएगा क्योंकि X और Y पूरुस में ही पाए जाता है तो याद रहे option नमर यहाँ पे जो B है वो राइट अंसर हो जाएगा ये गुण हो जाएगा और गुण्टशूत्र की संक्या 23 जोड़े होते हैं 23 जोड़े की मतलब दो कि अगर संक्या पूछेगी तो 46 हो जाएगी और गेंडा अभ्यारन किस राजय में आवस्ति थे तो जब पूछेगा किस राजय में वस्ति थे तो इसमें बायोगैस में जो मुख्यता होता है यह होज़ेगा आपसन में D CO2 भी होता है CH4 भी होता है और H2S भी होते हैं आपको सेसन अची है यह होता है यह पकीटीन आवस्ता में स्टा होता है याद रहे और PCR से की जाच होती है तो PCR से या HIV की जाच होती है और यहां प्रस्ण आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि पर्तियक जीवित पादप कोशिका से पुर्ण पौधा बन जाता है इस गूड को क्या कहते हैं तो इसे ही हम लोग आसानी से जो कहते हैं कि टी कि जो सी ऑवराइट असवरोगि पोस्गे में गॉंण सुस्त्र कीौण तक क्या होती हैं तो जब आप पूछेगा दोस्तों तो इसमें 3N की तिन गुणा होता है कि गुण सुत्र के सुत्र गुणता या 3N हो जाएगा option जो C है वह राइट एंसर हो जाएगा एक सभ्यासन प्रस्ण का राइट एंसर जाएगा option लेंगिक जनन काते हैं यानि कि जो option जो यहां पे जे है तो इसका राइट एंसर हो जेगा और यहां पे मानो युगमकों में गुण सुत्रों की संख्या होती है तो हम लोग बहुत ही अच्छे से जान चुके थे कि युगमक मतलब दो होता है ऐसा नहीं की जल्दी जल्दी में हम लोग 46 लगा देंगे तो यहां पे बिल्कुल ही गलत हो जाएगा युगमक मतलब 2 होता है तो यहाँ पे तेश जो है वो राइट एंसर होजगा पिलकुनी अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा कि इसका राइट एंसर होजगा तेश इसका राइट एंसर होजगा और यहाँ पे है रेस्टिक्शन इंजाइम है तो रेस्टिक्शन जो जो डी है वह सही अंसर होज़ेगा इको आरवन यहींद थाड और भी है एज आए वन जो डी हो राइट इंसर होज़ेगा जो रेक्षिक्सम इंजाइम होता ही वह इनिमें सब्सक्राइब कि निए परष्रनी हो देखते हैं कि राष्ट झाल मैं परदान की जाती है तो परस्तिकी तंत्र Qué की राश्चियbir राश्टिय उद्यान हो स्ब्सक्राइब की जाती है पर सब्सक्राइब सेखेद निलिए कि न непí पát masa में गर्म करते हैं ऑपacuration में जो गर्म किया जाता है दोस्तों वह गर्म किया जाता है कि वाल दूद को यहां नहीं यहां पर ठोड़ा से किसी भी तरल को 70 डीगरी सेल्सियος पर याद रहे यह तरल के रूप में यानि कि द्रोग के रूप में दूद भी हो सकता है तो option जो C है वो right answer हो जगा और यहाँ पर प्राग भीती होती है तो प्राग भीती जो पाई जाती है दोस्तों वह जानते हैं इसका right answer क्या होगा वह द्वी अस्थरी है टील इंपोसाइट उत्पन होता है तो टील इंपोसाइट का है या बील इंपोसाइट या अस्ती माजा में उत्पन होता है और इको आरवन का स्रोत सरी इको आरवन इंजाइम का स्रोत होता है तो इको आरवन इंजाइम का जो मुख्यता स्रोत होता है इसका जो right answer हो जगा option और जो B है equally इन में कौन सा किट भक्षी पौधे हैं तो किट भक्षी पौधे के रूप में जो यहाँ पे है वह हो जगा नेपेंथिस इसका right answer हो जगा option number B और यहाँ पे है उभालेंगी प्रारी कौन सा है तो हम लग जान चुके है कि केंचुआ ही होता है क्लोरेला नीमनी में से क्या है तो क्लोरेला जो है वह नीमनी में से वह सेवाल है यानि कि option number 20 यहाँ पे नहीं दिया रहेगा दोस्तों option में यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग में गलत हो गया है कहां है कि तो कि अपसर नम्बर जो ए वो रॉइट यंसर होजेगा उन सट का सोरी 89 प्रस्ट ने पर सोल से जलोगा ऑप्सवर जो यहां पर तो कि कि हो है को कि तो ए इसका राइट स्थ होजेगा उर यहां पर कराई जीन बाल क्रीमी से नीम में से किस फसल को बचाता तो कपास इसका राइट एंसर हो ज़ेगा और यहां पर फ्रस्ण आप देख रहे होंगे की न्यमें से DNA में कौन से प्यूरीन बेस है तो DNA पुछा DNA तो DNA में जो प्यूरीन के रुपे जो बेस है वह इसका राइट इंसर जो हो जाएगा वह C-Adenine और Guanine इसका राइट इंसर हो जाएगा दोस्तों थामीन जो होता है और साइट्रोसीन हो जो होता है वह DNA में पाए जाता है लेकिन एडिनीन और Guanine इसका प्यूरीन बेस होता है याद रहे और जो सी हो राइट इंसर होता है तो उंकोजीन के द्वारा और यहां प्रश्णावद है कि सुक्ष्यम प्रजनन में क्या संभाव होता है तो इसमें जो संभाव होता है दोस्तों यह इसका राइट एंसर हो जाएगा और अप्सनमर जो यहां पर ए है अलेंगिक जनन बिल्कुल ही सही एंसर हो जाएगा और यहां परसने के ट्रीपल एंटिजेन टीका का उप्यों किसके लिए नहीं होता है तो ट्रीपल इंटिजेन टीका का उप्यों किसके लिए नहीं होता है नहीं पूछा है तो नहीं इसका राइट एंसर जो हो जाएगा वह रऋएगा और यहां पियमल इसे कौन ग्रीन हाॉँस गैस ले 2-ेश नहीं है तो उम्मीद करते हैं आपका एंसर आσद स्थ वह जेगा और आप्सन है और यहां पर चाहना राष्ट्य उद्यान प्रसीद है यह जानते हैं दोस्तों कीस के लिए प्रसीद है तो यह दोस्तों इस प्रकार से इस महत्तपूर से शन को यहीं पर कीप खत्म करते हैं अगर इस इन से विडियो को 2-3 बार अगर आप अच्छे से देख लेते हैं तो इसके बाद आप के वोड़ी जम एक भी कोसंस नहीं छूटने वाले हैं तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं तो अभी के लिए इतना ही दोस्तो थेंक्यू फोर वाचिंग